आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी हमारे B A B S C B com के fifth semester के छात्र हैं, वो अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी co-curricular subject की, जिसका नाम है analytic ability and digital awareness, उसकी परीक्षा देने जा रहे हैं। उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात और नोट कर लीजिए, ये वीडियो उन्हीं छात्रों के लिए है जिनकी जो परीक्षा है वो परीक्षा को एक दो दिन पहले देख रहे हैं या फिर उसी दिन देख रहे हैं जिस दिन उनकी परीक्षा होनी है, ठीक है। तो ये वीडियो मैं उन्हीं छात्रों के लिए बना रहा हूँ जिनकी परीक्षा उसी दिन है, मतलब कि जिस दिन ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, उन छात्रों के लिए है। और ये वीडियो उन सभी छात्रों के लिए है जो एक दो दिन पहले वीडियो देख रहे हैं या फिर उसी दिन देख रहे हैं जिस दिन उनका एग्जाम है, क्योंकि इससे आपको मैं काफ़ी हेल्प मतलब आपको मिलेगी। इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि इसमें कुछ आपको परीक्षा देने से पहले कुछ आपको टिप्स एंड ट्रिक्स मालूम होनी चाहिए, कुछ आपको जानकारी मालूम होनी चाहिए, तभी आपका जो पेपर हो कंप्लीट हो पाएगा। क्योंकि क्वेश्चन आंसर रट लेने से ही नहीं आप लोग को सफलता मिल जाएगी, ठीक है, वो तो सफलता मिलेगी, लेकिन कुछ पॉइंट्स और हैं जिनको आपको ध्यान में रखना होता है। तो हम आपको क्वेश्चन आंसर भी बताएंगे और साथ साथ में जो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं उनको बताएंगे और आपको कुछ दिशा निर्देश भी बताएंगे कि परीक्षा से पहले जब परीक्षा आप देने जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको क्या-क्या करना है, अदरवाइज कुछ गड़बड़ ना होने पाए। तो उस बातों को ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है। चलिए, पहला आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है, पहले हम प्रश्न के बारे में जानेंगे, उत्तर के बारे में जानेंगे, उसके बाद हम कुछ हम आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे, ठीक है। तो प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, यानी कि किसी चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए, किसी चीज़ को गणना करने के लिए, किसी चीज़ को घटाने के लिए, जोड़ने के लिए सबसे पहला जो यंत्र है वो कौन था इन ऑप्शनों में से, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, सबसे पहला जो गणना यंत्र है वो अबाकस। अब अबाकस आपने देखा भी होगा, अबाकस इस तरह रहता है, आपने सरकारी स्कूलों में खास करके देखा होगा, ठीक है, जो हमारे आंगनबाड़ी वाले फिर एक दो क्लास वाले बच्चे होते हैं उसमें इसी तरह बना रहता है, ठीक है। एक छोटा रहेगा, एक डंडी ऐसे ही रहती है, ठीक है, ऐसे ऐसे डंडी रहती है। और उस डंडी में क्या रहता है कि कुछ ऐसे, ठीक है, गो, गोले सर्किल के हिसाब से कुछ, जिसको हिंदी में एकदम भाषा में गुड़िया बोलते हैं, वो सब इसमें लगा रहता है पहले पे, ठीक है, सर्किल टाइप का, ठीक है, गोल गोल सा। उसके बाद इससे से बच्चा पढ़ता है कि भैया इसमें कितने सर्किल हैं, इसमें कितनी है, इसमें कितनी है, इसमें कितनी है, इसमें कितनी है, ठीक है। तो एक में बढ़ेगा तो एक है, इसमें दो है, इसमें तीन है, इसमें एक दो तीन चार है, एक दो तीन चार पाँच छः, इसी तरह पढ़ता है। ये अबाकस का यंत्र ऐसा ही रहता है, सेम टू, इसी को हम अबाकस कहते हैं और यही सबसे पहला गणना करने का यंत्र याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि कपड़े बुनने के लूम का आविष्कार किया, किसने आविष्कार किया कपड़े बुनने के लूम का आविष्कार? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी के लिए, ध्यान से सुन लीजिए। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ठीक है, जोसेफ जेकार्ड, ठीक है, कपड़ा बुनने के लोम का आविष्कार जो किया है वो किए हैं जोसेफ जेकार्ड ने, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि आधुनिक कंप्यूटर के जनक कौन है, यानी कि कंप्यूटर के जिन्होंने कंप्यूटर की शुरुआत की, जिन्होंने कंप्यूटर बनाया है, तो आधुनिक कंप्यूटर के जनक यानी कि पिता कौन कहे जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, आप सभी जानते भी होंगे, चार्ल्स बेबेज, ये हैं हमारे कंप्यूटर के जनक, ठीक, जनक थे। और ये कंप्यूटर की शुरुआत या फिर कह सकते हैं कि आधुनिक कंप्यूटर के फादर यही हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय पीढ़ी यानी कि कंप्यूटर की कई सारी पीढ़ियाँ आई हैं, तो कई पांच पीढ़ियाँ हैं टोटल, ठीक है। तो पांच पीढ़ियों में सबसे पहले पीढ़ी जो आई तो उसमें कुछ कंप्यूटर के पार्ट्स बने, ठीक है। फिर दूसरी पीढ़ी आई, उसमें और भी अच्छे अच्छे कंप्यूटर को इंक्रीमेंट किया गया, यानी कि पहली पीढ़ी में जो कंप्यूटर था ना वो एक दस बाई दस कमरा होता उतना बड़ा कंप्यूटर था, ठीक है। तो धीरे धीरे दर पीढ़ी पीढ़ी आई तो उसमें छोटे छोटे एक से एक बढ़ के पुर्जे लगाए गए ताकि कंप्यूटर को छोटा किया जा सके और आसानी से चलाया जा सके, ठीक है। तो धीरे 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 करते करते हमारी इसी तरह नंबर एक पीढ़ी आई, फिर दो आई, फिर तीसरी पीढ़ी में और भी अच्छे से उसमें पुर्जे लगाए गए और छोटा किया गया, फिर चौथी पीढ़ी में और छोटा किया गया, पांचवी पीढ़ी में एकदम फिर छोटा कर दिया गया। अब आप लोग देखते हैं कि कंप्यूटर कितना छोटा हो गया, उसमें आप चाहे जितना डेटा स्टोर कर दीजिए, चाहे जहाँ आसानी से उठा के रख दीजिए, ठीक है, बहुत ईजी हो गया। तो ये पहले नहीं था, यानी कि दस बाई दस मतलब दस फुट ऊंचा, दस फुट, ठीक है, चौड़ाई, इतना बड़ा कंप्यूटर था जो कि एक कमरे में भी नहीं आता था, ठीक है। तो धीरे धीरे उसका कम करते करते छोटे छोटे पुर्जे, स्ट्रॉन्ग पुर्जे लगा लगा के, मतलब कि उसका रिसर्च करते करते, आविष्कार करते करते एकदम छोटा बना दिया गया, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। तो ध्यान रखेंगे द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर के प्रोग्राम लिखे जाते थे असेंबली भाषा में, ठीक है। बी नंबर से बा नंबर से उत्तर होगा, याद रखेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आईसी का प्रयोग किया गया, यानी कि आईसी का पूरा नाम होता है इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। ठीक है, एक प्रकार की एक सर्किट थी इंटीग्रेटेड सर्किट, जैसे कि आपके मोबाइल में भी बहुत सारी सर्किट होती है, या फिर आपके पास कंप्यूटर है, लैपटॉप है, या फिर कोई भी आपके पास इलेक्ट्रॉनिक माध्यम, तो हर चीज़ में एक सर्किट होती है जिसके माध्यम से वो चीज़ चलती है। यहाँ तक कि आपके घर में टॉर्च होगी, ठीक है, या फिर यहाँ आपके अंदर एलईडी बल्ब होगा जो जलता है, ठीक है, उसके अंदर भी एक छोटी सी सर्किट पाई जाती है, ठीक है। तो ये जो आईसी बोलते नहीं कि आईसी चली गई, मोबाइल की चली गई, इसी तरह विभिन्न प्रकार के लोग बोलते हैं भाषा में कि भैया आईसी चली गई, मोबाइल की आईसी चली गई, इस एल सी डी है घर में तो एल सी डी की ठीक है आईसी चली गई, एल ई डी है तो एल ई डी की आईसी चली गई। इस तरह विभिन्न लोगों, विभिन्न प्रकार के लोग बातें करते हैं। तो जो आईसी की जो शुरुआत है या इस, इसकी जो प्रयोग है वो कंप्यूटर की किस पीढ़ी में की गई थी, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। तो आईसी जो एक सर्किट है, इसका जो प्रयोग है वो कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी में किया गया था, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहूँगा। हालांकि काफ़ी छात्र हमारे जिनको मालूम है, जिनको नहीं मालूम है, जिन्होंने सीरीज नहीं खरीदी, क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी, या फिर परीक्षा के एक दो दिन पहले या फिर उसी दिन वीडियो को देख रहे हैं, तो आपकी परीक्षा में चार प्रकार के प्रश्न आएंगे, ठीक है। चार यूनिट में पूरा का जो ये आपका अनिवार्य प्रश्न पत्र है Analytic Ability, ठीक है, ये आपका चार यूनिट में डिवाइड है, ठीक है। चार यूनिट में आपको सबसे पहले आपको एक में मैथमेटिकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें कुछ रीजनिंग होंगे, मैथमेटिक्स पे होंगे, और कुछ क्वेश्चन दूसरे नंबर यूनिट भाई फर्स्ट वाले में कुछ मैथमेटिक्स रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, और दूसरे यूनिट में आपको कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन दिए जाएंगे कि मान लीजिए कि ए, ए, दो तारीख को, ठीक है, दो, दो फरवरी 2002 को फंडे था, तो 5 फरवरी 2000, ठीक है, दस को कौन सा दिन होगा, ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। या फिर पूछा जाएगा कि ए, राम, राम दो भाई हैं, ठीक है, और राम के दो सिस्टर हैं, और राम का जो बड़ा भाई है उससे ए, ए, राम के जो भाई है उससे क्या रिश्ता है, ऐसे विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे दो नंबर यूनिट में, ठीक है। और तीन नंबर यूनिट में आपको कंप्यूटर फील्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, तीन नंबर यूनिट में, ठीक है। और जो चार नंबर यूनिट है उसमें आपको इंटरनेट से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। कंप्यूटर से जुड़े यानी कंप्यूटर का आविष्कार कैसे हुआ, जन इसके फादर कौन है कंप्यूटर के, कंप्यूटर में बहुत सारे जो पार्ट होते हैं, इनपुट आउटपुट, ये सब बहुत सारे विभिन्न प्रकार के प्रश्न आएंगे। इंटरनेट ईमेल क्या होता है, इंटरनेट का आविष्कार कैसे हुआ, ठीक है, इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा क्या नाम होता है, इंटरनेट का पूरा क्या नाम होता है, ठीक है, वेब पेज किसे कहते हैं, इस तरह विभिन्न प्रकार के प्रश्न आएंगे आपके कंप्यूटर मतलब कि इंटरनेट में, ठीक है। तो आपको इन्हीं चार यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आते हैं, इस बात को नोट कर लिया, आपको जानना जरूरी होता है, ठीक है। तो ये जो मैथमेटिक्स वाला होता है प्लस ये जो कुछ रीजनिंग वाले कुछ प्लस जो मैंने आपको बताए हैं क्वेश्चन इस तरह के, ये, ये कुछ क्वेश्चन ये होते हैं, इनको तो आपको खुद वहाँ पे जब जिस प्रकार प्रश्न देखने को मिलेंगे उस प्रकार आपको हल करना पड़ेगा, ठीक है। और जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा फर्स्ट यूनिट सेकेंड यूनिट में, उनका उत्तर आपको ध्यान रखना है कि जिसमें आपको दिखेगा उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी या फिर इनमें से कोई नहीं, वही वाला ऑप्शन सिलेक्ट करिएगा। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त अर्धचालक क्या है, ठीक है, ओके। तो इसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए, एक दो तीन। अब इस प्रश्न का उत्तर आपको नहीं मालूम है तो सिंपल सा आपको द वाला सिलेक्ट कर देना, जिनमें लिखा होगा इनमें से कोई नहीं या फिर उपरोक्त में से सभी, ठीक है, या फिर कोई कोई ऑप्शन में लिखा होगा बा नंबर में ए और बी दोनों, तो आप ए और बी दोनों या फिर उपरोक्त में से सभी, यही वाला सेलेक्ट करेंगे। ये आप लोगों के लिए बेस्ट ट्रिक और मतलब कि एक बोलते नहीं कि शॉर्ट ट्रिक्स है जिसको आप अपना सकते हैं, ठीक है। जिसे बोलते हैं कि पास होने की कोई ट्रिक बताइए, तो इन सब्जेक्टों में, ठीक है, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं उसमें ये टिप्स और ट्रिक्स है जो कि वर्किंग है। ये मैं Analytic Ability वाले में तो कम वर्किंग है, है वर्किंग लेकिन बहुत कम है। लेकिन जो ये फूड न्यूट्रिशन फर्स्ट सेमेस्टर का को करिकुलर था या फिर सेकेंड यूनिट सेकेंड सेमेस्टर में था, थर्ड यूनिट में, उसमें बहुत तगड़ी ये वर्किंग ट्रिक है, ठीक है। मैंने देखा है कि फूड न्यूट्रिशन में पूरे के पूरे क्वेश्चन जो पेपर होता है उसमें कम से कम तीस से पैंतीस नंबर के जो प्रश्न है उपरोक्त में से सभी वाले ही सही थे। तो वही काफ़ी छात्रों को मैंने बताया था, तो वही अपना के आए और अच्छे अच्छे काफ़ी नंबर भी लेकर आए, ठीक है। तो इन बातों को ध्यान रखना है, तो कंप्यूटर, इंटरनेट और जो चार प्रकार के प्रश्न आपको उत्तर देना है अच्छे से, ठीक है। और जिनका प्रश्न का उत्तर मालूम है उनको तो आप ज़रूर उत्तर करिएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और जिनका नहीं मालूम है वो उपरोक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी सेलेक्ट करेंगे, या फिर ध्यान रखना है कि थोड़ा आपको इंतज़ार कर लेना है। कुछ यूनिवर्सिटी में, मैं सभी यूनिवर्सिटी की बात नहीं कर रहा हूँ ना सभी कॉलेज, भाई सबका एग्जाम सेंटर अलग-अलग कॉलेजों में गया है। तो कुछ यूनिवर्सिटियों के कॉलेज में क्या होता है ना कि लास्ट में जब 10 से 15 मिनट रह जाते हैं तो थोड़ी हेल्प उनको की जाती है, ठीक है। ये मैं टिप्स एंड ट्रिक्स उन छात्रों को दे रहा हूँ जो बिल्कुल नहीं पढ़ के जा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल नथिंग है। ये एक वीडियो दो, दो वीडियो देख कर एक दो दिन पहले तैयारी करके जा रहे हैं थोड़ी बहुत, ठीक है। तो उनके लिए कि आपको 10 से 15 मिनट जब रह जाएंगे आपकी परीक्षा को समाप्त होने को, ठीक है, तो उससे पहले कोई कोई यूनिवर्सिटी में थोड़ा बहुत आपको, ठीक है, चीटिंग कराने के लिए आते हैं, बोलते हैं कि इस ऑप्शन का, इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन सेलेक्ट कर दीजिए। तो आपके पास नहीं, नहीं नॉलेज है तो आप उस समय का इंतजार कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर नहीं आ रहा है इन केस तो आपको वही वाला अपना लेना है ट्रिक्स, इनमें से सभी या फिर उपरोक्त में से सभी। और इस बात को और ध्यान रखेंगे, एक और बहुत बढ़िया ट्रिक्स है, ध्यान से सुन लीजिए कि अगर आपकी मान लीजिए कि ये आपको बाद में एक्सक्यूज नहीं रहना चाहिए, फिर आप लोग ये मत बोलिएगा कि सर हम आपको तो मालूम था या फिर हमने तो सभी प्रश्नों को उत्तर ही नहीं दे पाए। तो ध्यान से सुन लीजिए, आपको जितने भी प्रश्न दिए जाएंगे, ठीक है, जितने भी प्रश्न रहेंगे आपके question paper, उन, उन सभी प्रश्नों का आंसर करके आना है, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन मत छोड़िएगा, ठीक है, क्योंकि कोई भी किसी भी प्रकार की माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ना तो कोई माइनस मार्किंग है, ना तो कोई इशू वाली बात है, इसलिए सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आइए। जिस प्रश्न का उत्तर मालूम है उसका भी दीजिए, जिसका नहीं मालूम है उसका भी आंसर करके आपको आना है, क्योंकि माइनस मार्किंग तो है नहीं। और एक बात को एक और ध्यान रखना है, और क्वेश्चन का जो उत्तर देने की जो प्रक्रिया है वो थोड़ा फास्ट करिएगा, क्योंकि लास्ट में आप लोगों के पास एक ही दिमाग में आता है, आपके दिमाग में या फिर सभी के, के मन में आता है, क्योंकि वो पहले तो मौज मस्ती से कर लेते हैं, लेकिन मौज मस्ती के साथ समय बिता देते हैं, लेकिन जब उनके कुछ समय रह जाता है, कुछ मिनट रह जाते हैं, तो वो क्या कहते हैं, जल्दी जल्दी कोशिश करते हैं करने को। उसी जल्दी जल्दी में बहुत सारे क्वेश्चन गलत भी हो जाते हैं और उसी जल्दी जल्दी के चक्कर में कुछ क्वेश्चन उनके बहुत सारे छूट भी जाते हैं। तो इसलिए सबसे पहले जैसे पेपर मिले, पेपर देने जा रहे हैं तो उस पर आपको फोकस करना है, अलग कहीं ध्यान नहीं ले जाना है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, कोई क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा बस।
ओके, अब ये कुछ दिशा निर्देश थी, कुछ टिप्स ट्रिक्स थी जो कि मैंने आपको बता दिया। ये सब आप ना लेंगे, इनको आपको जानना वैसे भी चाहिए, ठीक है। बेसिक चीज़ें थी, काफ़ी छात्रों को मालूम था, जिनको नहीं मालूम था वो जान लीजिए, और बाकी जिनको मालूम था अच्छी बात है, जानना भी चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम इसमें कुछ आपको बता दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त अर्धचालक, एक हर चीज़ में ट्रांजिस्टर होता है, ठीक है, जो कोई भी पार्ट हो इलेक्ट्रॉनिक का, तो इसमें ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त अर्धचालक जो है वो किस चीज़ का होता है? सिलिकॉन का होता है, मेटल ऑक्साइड का होता है, ठीक है, किस चीज़ का होता है, इन ऑप्शनों में से आपका बताना है, ठीक है। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा जो ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त तो होता है अर्धचालक, वो होता है सिलिकॉन का, याद रखेंगे, आ नंबर सही उत्तर हो जाएगा। अब नेक्स्ट प्रश्न है कि माइक्रो प्रोसेसर में प्रयुक्त तकनीकी कौन है, यानी कि टेक्नोलॉजी कौन सी है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आप सभी की परीक्षा के लिए, कई बार आ भी चुका है ये, कई कई यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ हो चुकी हैं ना, तो इसमें पूछा भी गया था। सही उत्तर इसका हो जाएगा, ठीक है, बा number V L S I, ठीक है, ये माइक्रो प्रोसेसर में प्रयुक्त एक न्यू टेक्नोलॉजी है, इसका यूज किया गया था फोर्थ फोर्थ पीढ़ी में, ठीक है। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, जैसे कि मैंने एक कल एक यूनिवर्सिटी का पूरा का पूरा question paper मैंने आपको बताया, हल कराया था, कुछ क्वेश्चन हल कराए थे, ठीक है, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि V L S I micro processor का जो संबंध है वो इन ऑप्शनों में से किस पीढ़ी से है, ठीक है, तो या फिर इसका जो आविष्कार है या शुरुआत है किस पीढ़ी से किया गया था। वी एल एस आई जो एक माइक्रो एक मतलब कि ए, मतलब कि एक पार्ट है, ठीक है, इसको माइक्रो प्रोसेसर में कब यूज किया गया था, किस पीढ़ी में इसका यूज किया गया था, ये क्वेश्चन था। तो वहाँ पर सिलेक्ट किया गया था कि चतुर्थ पीढ़ी में, यानी कि चौथी पीढ़ी में इसका तकनीकी का यूज किया गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन से दो उत्तर क्लियर होते हैं, ठीक है, दो प्रश्न के उत्तर, ओके। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एकार्ट तथा मुचली ने आविष्कार क्या किया है, यानी कि एक ही विद्वान है जिनका नाम है एकार्ट तथा मुचली, ठीक है, इन्होंने जिस चीज़ का आविष्कार किया है उसका नाम ध्यान से सुन लीजिएगा, नाम है यूनिवेक, ठीक है, यूनिवेक का इन्होंने आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जेकार्ड के लोम का प्रयोग किया किया जाता है, तो ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीसरी पीढ़ी का समय सीमा क्या रही, तो तीसरी पीढ़ी के समय सीमा के बारे में जान लीजिए, ठीक है। जो तीसरी पीढ़ी का जो समय सीमा रही वो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सन सोलह सौ चौंसठ से लेकर, ठीक है, सन उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर, ठीक है, सन उन्नीस सौ चौंसठ से लेकर 1975 तक का जो समय रहा है ये कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, तीसरी पीढ़ी का समय काल कह सकते हैं, ठीक है, सही उत्तर बा हो जाएगा। इसी तरह आप जितने भी पीढ़ी हैं उन सभी पीढ़ी के बारे में समय सीमा उनकी जान लीजिएगा, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि हमने कल एक आप लोगों को महासंग्राम पीडीएफ भी प्रोवाइड की थी, जिसमें बहुत सारे कंप्यूटर और इंटरनेट से जुड़े क्वेश्चन हैं जिनसे आपको आपके एग्जाम पे हेल्प मिल जाएगी। उस पीडीएफ में most important question and answer दोनों के दोनों इंक्लूडेड हैं। और सेम इस इस वीडियो के जो पीडीएफ है, पूरी पूरी पीडीएफ में करीब करीब 50 से भी करीब करीब 50 से अधिक, करीब करीब 100 के करीब क्वेश्चन एंड उसके आंसर हैं जो कि कंप्यूटर से जुड़े हैं और कुछ क्वेश्चन इंटरनेट से जुड़े हैं, ठीक है।
तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ हम आपको Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे, ठीक है। तो वहाँ से इसको डाउनलोड करके आप पढ़ लीजिएगा। बाकी हमारा इस वीडियो का बनाने का मेन मकसद यही था कि आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स प्लस कुछ जानकारी दिशा निर्देश देनी थी, ठीक है, ताकि आपके एग्जाम में आपको समस्याएं ना आए। उसके साथ साथ मैंने सोचा कि कुछ क्वेश्चन भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, कुछ पचास सौ के करीब, ठीक है। तो ये करीब करीब सत्तर से अस्सी क्वेश्चन से कम नहीं है, कुल मिला के सौ से ज़्यादा नहीं है और पचास से कम नहीं है बस, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके। और इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आप सभी के लिए, जैसे कंप्यूटर का दिमाग क्या कहलाता है, तो सीपीयू कहलाता है, आप सभी जानते हैं अच्छे से, ठीक है। तो ये पीडीएफ आपको Telegram व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए। देखिए ये इंटरनेट से जुड़ा क्वेश्चन है कि किसी वेबसाइट को ओपन करते तो डब्लू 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 आता है, तो डब्लू डब्लू का पूरा नाम क्या है, तो डब्लू डब्लू पूरा का नाम है, डब्लू डब्लू का पूरा नाम है वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। ये वाला गलत है, वर्ल्ड वाइड वेब होगा, सा नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है, याद रखेंगे। तो इस प्रकार बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न इंक्लूडेड किए हैं। बाकी ऑल द बेस्ट, अच्छे से पेपर देकर आइएगा। जय हिंद।